हेलो नमस्ते, मैं हूं नैना अग्रवाल। स्वागत है आपका मेरे चैनल Ruhyog में। आज हम बात करेंगे सिर दर्द यानी headache के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट जो आपको तुरंत दर्द में रिलीफ देंगे और आ, हो सकता है पहली बार में ही आपका जो आ, सिर का दर्द है वो बिल्कुल ठीक हो जाए और माइग्रेन का दर्द भी इससे ठीक हो जाएगा। माइग्रेन का दर्द बहुत बेकार होता है, जब वो तो बिल्कुल सहन ही नहीं होता है जब होता है। तो मैं आपको कुछ ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट बताती हूँ जो आपको तुरंत आराम देंगे। सबसे पहले जो हमारी रिंग फिंगर है इसके टॉप पे इस तरीके से दबाएंगे ये, और आपका जो थंब जो अंगूठा है इसके टॉप पे, तो आप इस तरीके से दोनों हाथों में इस तरीके से आप दबाइए। इससे आपको, आप दो मिनट तक करिए, इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। ये हमारे सिर के, ये आपके headache के ही और माइग्रेन के दोनों के सेम ही होंगे। इसको आप दो मिनट तक करिए, आपको दो मिनट में ही आपके जो दर्द है उसमें आराम मिल जाएगा। इस तरीके से आपको दबाना है। इसको करने के बाद आप ये जो किडनी के पॉइंट होते हैं ये दबाना ना भूलें। इस जगह पे इस तरीके से दबाइए, आगे से भी और दोनों हाथों में। इससे आपको तुरंत दर्द में आराम मिलेगा और हो सकता है पहली बार में ही जो आपका सिर दर्द है या माइग्रेन की दिक्कत भी ठीक हो जाए। नहीं तो आप इसे रेगुलर करिए। रेगुलर अगर आप नहीं भी कर पा रहे हैं तो जब आपको दर्द होता है आप तुरंत इसको करिए, आपको दर्द में आराम मिलेगा। इसके बाद इस जगह पे जो आपका आ, माथा है, जो आपका भाती है, इस उसके बिल्कुल ठीक नीचे आँखों के साइड में एक गड्ढा होता है, वो बहुत सॉफ्ट पार्ट होता है। इस जगह पे आप इस तरीके से दबाइए खुद ही, आपको बहुत आराम मिलेगा। इस तरीके से आप दबाइए, माइग्रेन के दर्द में भी और जो नॉर्मल headache होता है उस दर्द में भी। और इस तरीके से ये जो पॉइंट होते हैं ये ब्लड सर्कुलेशन एकदम बढ़ाते हैं और आपका जो सिर का दर्द है ये सिर के दर्द के ही पॉइंट होते हैं। अगर आधे सिर में भी दर्द हो रहा है या किसी एक पॉइंट पे आपके जो सर है, सर में किसी एक पॉइंट पे दर्द हो रहा है, उसमें भी तुरंत आराम आएगा। इस तरीके से दबाइए।
इसके बाद अपने गर्दन के ऊपर जहाँ आपका ये सर बिल्कुल ख़त्म होता है और गर्दन स्टार्ट होती है, वहाँ पे एक बिल्कुल सॉफ्ट पॉइंट होता है, बहुत गड्ढा सा होता है, वहाँ पे आप दोनों हाथों से के जो थंब है उससे आप प्रेस करके अच्छे से दबाइए। लेकिन याद रहे, ज़्यादा तेज़ मत दबाइएगा, आपको चक्कर आ सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तेज़ दबाएंगे तो हो सकता है बेहोश भी आप हो सकते हैं। तो इसलिए बड़े सॉफ्ट हाथों से बहुत धीरे धीरे उस जगह पे प्रेस करिए। आपके सिर दर्द के लिए बहुत अच्छी जगह है, बहुत अच्छा पॉइंट है, इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। इसमें आप सर्वांगासन भी कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। नमस्ते।